नमस्ते भारत आज के वीडियो में हम जानेंगे अगर हाई वोल्टेज की लाइन जमीन पर गिर जाए तो वहांके इंसान आसपास कैसे बच सकते हैं और वो लाइन गिर जाती है तो क्या होता है पाबर स्टेशन से अपने घरों तक करेंट की सप्लाई कैसे होती है और हम ये भी जानेंगे कि हाई वोल्टेज का करेंट होता है वो इंसान को कैसे खीच लेता है बिजली कैसे खीच लेती है चलो शुरूवत करते हैं तो आज इसी पूरी वीडियो के बारे में समझेंगे आगी आग देख रहे हो ना तुम लोग चलो आप लोगों ने बड़े- इसनीम द्रेशिज पूर्डेज का खीपकभणा अचलों करेंगे पोड़े-फ। transmission line ठीक है इस वाले इससे को बोलते हैं tower ठीक है और इसको बोलते है peak और ये बोलते है case जालसा और ये ऐसे ये इस तरीके से लटक रही है न इनको बोलते हैं arm और ये arm पर ये जी जो चीज लटक रही है इसको बोलते हैं insulator क्या बोलते है insulator इसको porceline का बनाया जाता है किसका por कrain के सप्ला की होती है अभी मैं बताता हूँ यह सबरा देख लिया तुमने इसके वारे मैं हल्का सा मैंने वता दिया आगे चलू यहां पे देखो यहांस वागर्पवायर से सारे के सारे बायर्प्र does की अंदर यह तुम देख रहे होंगे O.PGW इसको बोलते हैं optical ground wire इसका पता है क्या काम है optical ground wire का काम है जो तुम 4G 5G internet का इस्तमाल करते हो तो internet का जो supply होती है वो यहीं से करवाते हैं यह खंबे हैं इनको internet के लिए भी इस्तमाल कर लिया जाता है और बड़ी बड़ी जो company है जी ओ, club idea वगएरा यह सब इसको खरीद लेती हैं इसे internet को यह जो बायर है न इसी से power line current communication होता है communication का मतलब हुआ एक sub station से दूसरे sub station तक कोई भी communication करना है कि भईया यह line खराब हो गई इसका तार कटके गिर गया तो वो इसी line के through होता है अब ध्यान देना OPGW यानि की optical ground cable मालू है इसमें total internal reflection के कारण communication कर पाते हैं और internet यहाँ पर आ पाता है यह बहुती ज़्यादा पतले पतले बायर होते हैं ठीक है इसके अंदर ही और यह जो चीज देख रहे हो तुम यह क्या है भाई साब damper का काम क्या है उस company को absorb कर लेना सोख लेना जिससे क्या है तार के तूटने के chances जो है कम हो जाएं यहाँ पर देखो तो अब हम समझेंगे earth wire आखिर कार क्यों लगाया जाए रहता है यहाँ पर अब यहाँ पर तुम यह earth wire देख रहे होंगे यह इसका काम क्या है इसको सबसे उपर वाले point से लेके जाया जाता है transmission line के और वो इसलिए लगाया जाता है यह earth wire क्योंकि इसके अंदर opgw हुए ठीक है optical ground wire और इसका एक और काम है मालनों यहाँ से कोई conductor तूट जाता है और तूटके इस लट्टे से सट जाता है तो इसके अंदर current जाएगा तो वो जमीन में current जाएगा तो आसपास जो भी इंसान आएगा या जानवर आएगा उसकी मौत हो जाएगी ठीक है लेकिन होता क्या है होता क्या है इस earth wire को जैसे ही लगा लेते हैं तो यहां से कुछ भी तूटके इससे सट जाए कोई दिक्कत नहीं है जो भी current इसके अंदर फिलोगा वो इस wire से होके निकल जाएगा ठीक है वो direct यहां से अर्थिंग होगी उसकी बास समझगे तुम मेरी तो इसलिए इस earth wire को लगा जाता है और तो दो potential आते हैं अपर एक तो touch potential आता है एक step potential आता है touch potential का मतलब है इसके अंदर touch potential आ गया यानि कि अब जो भी इसको छूलेगा खंबे को खात्मा हो जाएगा उसका ठीक है step potential क्या होता है मैं तुम्हें आगे समझाऊँगा लेकिन वो step potential से फिर भी नहीं बच सकता वो मैं तुम्हें आगे बताऊँगा तो step बाला बताऊँगा ध्यान रखना अब यहाँ पर देख रहे हो तुम ये इसको बोलते हैं spacer spacer का मतलब का होता भाई साब ये चार बायर एक साथ आ रहे हैं तौनों से एक दूसरे से सट ना जाएं इसलिए spacer लगाया जाता है इसका काम है space बनाने वाला अगर ये सट जाएंगे तो धमागा हो जाएगा ठीक है चटर मटर हो जाएगी बहुत अच्छे तरीके से इसलिए spacer लगाया जाता है और एक और चीज़ देख रहे होंगे तुम यह जो रिंग है इसको देख रहे होंगे यह रिंग क्यों लगाया जाती है मैं बताता हूं देखो यह जो रिंग है ठीक है इनको क्यों लगाया जाता है देखो इसको बोलते है हम Corona Discharge Ring या Anti Corona Ring इसका काम पता क्या है इसका काम यह है कि मान लो बारिस पढ़ रही है करेंट तो बहुत तेजी से भाई रहा है ठीक है तो बारिस पढ़ने से क्या होगा इसके अंदर जो है इस पार्किंग वगेरा जन्रेट होने लग जाईगी तो current leak होगा और उसी current के leakage को क्या करेंगे बहुत जादा current हो जाएगा ठीक है उससे heat distribute करनी पड़ेगी अब current generate होगा तो heat भी बहुत जादा आजाएगी तो heat को distribute कर सके इसलिए इस Corona Discharge Ring को लगा जाता है मतलब ज्यादा extra amount का current होता है यानि कि surge current बोलते है उसको ज्यादा current जो होता है तो उसको anti-corona ring से leak कर दिया जाता है भार निकाल दिया जाता है ठीक है तो इससे क्या है एक घटना बच जाती है अगर बायर heat होगा तो तूट जाएगा surge current की बजा से और तो बायर तूट गया तो फिर भारी नुकसान हो जाएगा ठीक है जमीन वमीन बगिर जञेगा ठीक है तो उससे बहुतों को नुकसान हो सकता है जीव जनतूं को भी हो सकता है इसलिए उसको लगा जई जाता है अब यहां पे धेहन दो तो अब current इस jumper wire से होके जाएगा, ये porceline का insulator होता है, किसका? porceline का insulator, ये जो तुम देख रहे हो न, ये insulator होता है, current इसमें से बहना बंद हो जाता है, अब इस jumper wire को लगाने के दो कारण है, देखो, जैसे कि तुम देख रहे हो, ये जो wire आ रहा है, वो यहाँ पर बांद द इसका मतलब load इसका distribute हो गया, इस खंबे पर दो यी wire की वजाए से load है, एक इसकी वजाए से, एक इसकी वजाए से, जो अगला खंबा होगा, उस पर भी दो wire की वजाए से load होगा, ठीक है? तो एक खंबे पर load जोए distribute हो जाता है, एक यहाँ पर बंद दिया, दूसरा यहां स आप इसको jumper wire से connect कर दिया, तो jumper wire से क्या current फिलो होने लग जाएगा, है ना, अगर मानलो कोई कष्ट आ जाता है यहाँ पर, मानलो कोई तार तूटके गिर जाता है और सही करने वाले आते हैं, तो इस jumper wire को broke कर देते हैं, यानि कि jumper wire को तोड़ देते हैं, तो तोड़ने से क्या पूरी लाइन को बिना डिश्टर्ब की है ठीक है तो इसलिए ब्रोकन जंपर बोलते हैं इसको तोड़ दो तो फिर काट के इसको सई कर लेते हैं अपनी लाइन को और यहां से क्रेंट कैसे नहीं फ्लो होगा वैसे क्योंकि यह इंसी लेटर लाया जाता है इसको इसलिए लाल लाइन करना यहां से अरो प्लेन गुजरते हैं तो उनको यह दर्सानी के लिए लगाया जाता है तो बच जाना पता चला पैरासूट वाला आ रहा है उससे यहीं लेंड करना है तो वहीं घर चोलेगा तो इसलिए इन्हें लाल लिया औरेंज कलर का लगाया जाता है जिसकी बेबलेंट जो है बहुत आई होती है जिसकी वजह से आसानी से दिख जाते हैं तो बोलोग यह वह तो उपर से निकलते हैं या पिर इस जगये से निकलना बंद कर देते हैं ठीक है यहितो दो कारण है अब देखो यह तुमने देखे होंगे इस तरीके के तारगा see Corner के टाइप के ठीक है अब इनका काम क्या है यह होते है गार्डिंग वायर गारिंग यार प्कान क्या है बोल्ट अमीटर से अब इस ट्रांस्मिशन से लाइन आ रही है एक लाक वोल्ट की चार लाक वोल्ट की और वो हमें नाप नहीं है तो किससे नाप होगे अमीटर से अरे फट जाएगा वो उससे नहीं नापते तो को गोलते हैं हम करेंट ट्रांस्फॉर्मर और जिस चीछ से इस्तमाल होती है अब हम जानने की कोसिस करते हैं आखिरकार मान लो बैसे तो इनकी बहुती ज़्यादा सिक्यूर्टी रखी जाती है कि कोई भी वायर हाई टेंशन लाइन का टूटना जाए अगर मान लो फिर भी कोई वायर टूटके जमीन पर गिर जाता है दो केस हो सकते है या तो वायर टूटके हवा में लटक जाए या तो वो जमीन पर गिर जाए या वो टूटके इस लट्टे से सट जाए तो मैंने जैसे ही तुम्हें अभी बताया अगर मान लो कोई वायर टूटके लट्टे से सट जाता है तो क्या होगा यहां पर टच पोटेंशियल आ जा वो युड़ का पूरा अर्थवायर की फिलओ हो जाएगा लेकिन वो से बच गया लेकिन motivation你要 क्बोर इस यो बनाऊओगा तो 40 अब जैसे और दूर्म गाऊंगा तो alongside het इसी को बोलते हैं potential gradient ठीक है technical term है potential gradient इसका मतलब यह है जैसे जैसे दूरी बनाओगे बैसे बैसे potential कम हो जाएगा और यह जो गोला बना रहा हूं ना मैं यह गोला इस गोले का मतलब क्या है यहां पर और यहां पर potential same है मतलब कोई भी difference नहीं है तो इसको बोलते है equipotential surface यानि कि ऐसा surface जिस पर potential समान है यह technical term है अब equipotential surface पर क्या होता है यहां तुम अपने पैर कहीं पर भी रख लो तुम्हें current नहीं लगेगा ठीक है तो जैसे ही जमीन पर बायर गिरा है तो तुम भागो मत वहां रुक जाओ वहां क्या करो रुक जाओ ठीक है अब तुम् मैं लिखा रहता है कि ऐसे तुम बच सकते हो लेकिन बचने के जो है बहुत कम chance है ठीक है अब तुम्हें मैं यह पर potential समझा दूँ उससे पहले समझो कि current कैसे लगेगा जैसे कि यहां से मानलो बायर तूट जाता है और गिर जाता है तो होता क्या current ऐसे फिलो होने लग जात इसमें और बलब जो है जल जाएगा इसी तरीके से कोई आदमी खड़ा होगा तो उसका भी बलब जल जाएगा ठीक है समझ गए मेरी बात को क्योंकि यह circuit जो है फिर complete हो जाता है पहले एक बार potential बढ़िया तरीके से तुम्हें सिखा देता हूं जैसे कि तुम यह देख रह पानी इसमें नहीं बर रहा और ना इससे खाली हो रहा है तो यह तो पानी सवान हो गया जब यह टंकी फुलती तब क्या है पानी इसके अंदर भ़र रहा था है ऐसी करेंट के साहत है जब करेंट यह धा पर जादा HOL की तरफ आएगा यानि HAI PUTEệc. से लो की तरफ आएगा और जब तक फिलो होगा जब तक जब तक पुटेंशियल डिफरेंस जो है समान ना हो जाए बराबर ना हो जाए अगर तूटके हवा में लटक जाता है तो इसका मतलब क्या है यहां के आसपास की एयर जो है आयनाई हो जाएगी आयनाई का मतलब चार् जो हो जाएगा क्योंकि हाई पुटेंशियल से लो पुटेंशियल ठीक है इसकी हवा जो है आयनाई होगी है मतलब उसके अंदर चार जा चुका है क्या चुका है चार्ज अभी मैं तुम्हें यह बात और अच्छे से समझाने वाला हूं यह वीडियो देखो जैसे जमीन प क्योंकि आदमी घबरा जाता है ठीक है आदमी जबी बस सकता है जब जूते बूते पहना हो एकदम फीक है और ऐसा नहीं है कि ग्राउंड के कॉंटेक्ट में जूते भी नहीं पहना तो तो वो मर जाएगा आगे देखो जैसे मानलोग कोई भी तार ब्रेक होता है और वो ज सब्सक्राइब करता है और यहां पर कर देता है लेकिन मानलो अगर यहां से कोई बाया तूटा और वो हवा में लटक गया तो फिर क्या होता है ब्रिले क्या करता है इस alarm को बजा देता है और यह बता देता है कि कोई बैयर जो быть जुल रहा है तो alarm जैसे ही पता चलता है बहु लज़ मैंने अभी बताब हिए आभी बताया था कि होता क्या है जैसे कि यह एक टावर है अब problem यहीं आई है, तो यहाँ पर यह क्या है, यह jumper wire लगा है, तो यह jumper wire को काट देंगे, तो supply बंद हो जाएगी, और jumper wire काटने के बाद इस wire को एकदम सटीक साही कर देंगे, ठीक है, फिर jumper wire भी जोड़ देंगे, फिर current का फिलो होने लग जाएगा, इससे क्या है, पूरी की मैं एक वीडियो दिखाने वाला हूँ, उस वीडियो में देखना, कि जो transmission line है, वो घरों के आसपास बिची हुई है, मैं तुमने ये वीडियो देखा होगा, मैं तुमा कहानी बताता हूँ, कोई भी बिजली विभाग जो ऐसा काम नहीं करता, कि घरों के पास transmission line लगा दे, लेकिन पहले उस जगा महां पर खेतते हैं, मेरे घर के पास काई एडिया है, खेत होने की बज़ा से क्या है, महां पर कुछ तो था नहीं, transmission line थी, लेकिन city जो बाद में बस्ती गई, बस्ती गई, आग राए न, तो city बस्ती गई, तो फिर घर बनते गई महां पर, ठीक है, मनलो, घरों के पास हो तुम, तुमारा घर है, transmission line के पास, तुम घर की छतपे, कपड़े सुखा रहे हो, ठीक है, तो तुमने ये भी सुना होगा, कि भाई, घर की छतपे, खड़े हो के कपड़े सुना रहा था, उसे बिजली ने खीच लिया, तो बिजली बिजली खीचती अच्छी में होता क्या है, जैसे कि मनलो, ये मेरे पास क्या है, एक बायर है, ठीक है, इस तरीके से, अब ये क्या थोड़ा सा लटक जाता है, तो इसके आसपास की air हो आइनाइज हो जाती है, और तुमारा घर मनलो, तीन मंजल का है, तुम खड़े हो, और तुमारी ये रस ही है, तुम जैसे ही रसी टांगते हो, तो आइनाइज एर क्या करती है, इसके पास आगया air के पास चार्ज, तो जैसे ही चार्ज आ जाता है, तो चार्ज को क्या चाहिए भाई साम, इसको तो बस चाहिए था, कि कोई भी मुरगा आ जाए, जो कि मेरे को लो पुटेंसियल दे दे, हाई पुटेंसियल तो इसके पास ही है, तो हाई पुटेंसियल से लो पुटेंसियल तक इस पर करेंट फिलो हो जाता है, और यहां जो व्यक्ति होता है, वो मर जाता है, तो फिर ऐसे कहते हैं कि बिजली ने खीच लिया था, बिजली खीचती वीचती किसी को नहीं तो high potential से low potential होने की वज़ा से बिजली को एक रास्ता मिल जाता है, current को एक रास्ता मिल जाता है, वो आदमी के अंदर flow हो जाती है, जिसकी वज़ा से वो आदमी की मिरत्व हो जाती है, समझ रहे हो इस बात को, तो ये सारा का सारा system था, यहां तक हमने समझ लिया, अब phase wire, neutral wire, और भी कुछ electricity के बारे में तुम जानना चाते हो, तो comment section में बता सकते हो, मैं इसकी part 2 बना दूँगा, ठीक है?